दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे एंशिएंट इजिप्शियंस माइथोलॉजी के ऊपर बेस्ड मूवीज को। इस वीडियो के अंदर आपको इजिप्शियंस गॉड्स के ऊपर बेस्ट मूवीज मिलेंगी, इजिप्शियन सुपर हीरोज के ऊपर बेस्ट मूवीज मिलेंगी, इजिप्शियन मनीज के ऊपर बेस्ट सुपर हिट मूवीज मिलेंगी, इजिप्शियन खजाने के ऊपर बेस्ट मूवीज मिलेंगी। मतलब कि ये वीडियो काफी अमेजिंग होने वाला है, तो इस वीडियो के साथ बने रहिए। और हाँ, अगर आप दुनिया की बेस्ट मूवीज को ढूंढने में अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर देना, क्योंकि हम आपको ऐसी ऐसी मूवीज के बारे में बताएंगे जो आपको चौंका देने के साथ साथ कमाल का एक्सपीरियंस भी देंगी। So let's start this video. Number पाँच पर है the extraordinary adventures of Adele Blanc-Sec, जो कि आई थी दो हज़ार दस में। ये एक एक्शन एडवेंचरस फैमिली मूवी है। इस मूवी के अंदर कहानी दिखाई गई है एक लड़की की जो कि कुछ नॉलेज चाहती है जिसके जरिए वह अपनी बहन को बचा सके। इस मूवी के अंदर आपको इजिप्शियन एडवेंचर बहुत सारा देखने को मिलने वाला है। इस मूवी के अंदर आपको ममीज भी देखने को मिल जाएंगी और भी बहुत सारी चीजें देखने को मिलेंगी। इस मूवी की सबसे अच्छी बात यह है कि आप इस मूवी को फ्रीली देख सकते हैं हिंदी लैंग्वेज में, वह भी यूट्यूब पर। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। इस मूवी को आई एम डी बी पर 6.3 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली हुई है और ये मूवी हिंदी में अवेलेबल है। नंबर चार पर है गॉड ऑफ Egypt मूवी, जो कि आई थी दो हज़ार सोलह में। ये एक एक्शन एडवेंचर्स फैंटेसी मूवी है। इस मूवी के अंदर आपको इजिप्शियन गॉड देखने को मिलेंगे। उनके पास क्या पावर हुआ करती थी, क्या क्या चीजें उस वक्त हुआ करती थी, ये सब आपको इस मूवी के अंदर देखने को मिलेगा। इस मूवी की स्टोरी शुरू होती है एक ईविल गॉड से जिसने अपने ही बड़े भाई को मार डाला है और उसके बेटे को अंधा कर दिया है और पूरे के पूरे इजिप्ट के ऊपर राज कर रहा है और लोगों के ऊपर अत्याचार कर रहा है। ऐसे में एक आम आदमी ये डिसाइड करता है कि वो राजा के बेटे के साथ मिलकर इस इविल राजा को हराएगा। वो क्या अपने मिशन में कामयाब हो पाते हैं या नहीं है, आपको इस मूवी के अंदर देखना है। इस मूवी को आई एम डी बी पर 5.4 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली हुई है और ये मूवी हिंदी में अवेलेबल है। नंबर तीन पर है एक्समैन अपोकलिप्स मूवी, जो कि आई थी दो हज़ार सोलह में। ये एक action adventure science fiction movie है। जो लोग एक्समैन सीरीज को जानते हैं और सुपर हीरोज मूवीज के फैन हैं, वो लोग तो इस मूवी के बारे में पहले से ही जानते होंगे। इस मूवी की स्टोरी शुरू होती है दुनिया के सबसे पहले म्यूटेंट से, जो कि हजारों साल पहले इजिप्ट के अंदर था, लेकिन कुछ लोगों ने उसे मार दिया था और जमीन के अंदर दफन कर दिया था ताकि ये वापस दुनिया के ऊपर आतंक ना मचा सके। दुनिया को बचाने के लिए इसको मारा गया था, पर कुछ लोगों ने गलती से वापस इसको जिंदा कर दिया और ये अब पूरी की पूरी दुनिया को तबाह करके पूरी दुनिया के ऊपर राज करना चाहता है। तो क्या हमारे हीरोज इसको रोक पाते हैं या नहीं, वह आपको इस मूवी के अंदर देखना है। इस मूवी को आई एम डी बी पर 6.9 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली हुई है और यह मूवी हिंदी में अवेलेबल है। नंबर दो पर है द मम्मी मूवी, जो कि आई थी उन्नीस सौ निन्यानवे में।
ये एक एक्शन एडवेंचर्स फैंटेसी मूवी है। इस मूवी की स्टोरी शुरू होती है कुछ लोगों से जो बहुत ही पुरानी एक अनसेंट सिटी को ढूंढने के लिए इजिप्ट आते हैं, जिसका नाम होता है हमनापत्रा। वह सिटी बहुत ही पुरानी होती है, उस सिटी में बहुत सारा खजाना होता, तो ये लोग उस खजाने के लालच में वहां पर जाते हैं, पर वहां पर जाकर ये लोग गलती से एक सदियों पुरानी मम्मी को जिंदा कर देते हैं, जिसको सदियों पहले जमीन में गाड़ दिया गया था, वहां पर दफन कर दिया गया था, क्योंकि वह काले जादू का यूज किया करता था। इतने सालों तक कब्र में रहते हुए इसका शरीर पूरी तरीके से बर्बाद हो जाता है और अब इसको नया शरीर चाहिए। जिन जिन लोगों ने इसको जिंदा किया है उन उन लोगों को मारकर यह अपना नया शरीर बनाएगा। ये मूवी बहुत अच्छी है और अभी तक इस मूवी के लगभग पांच पार्ट आए हैं। द मम्मी की सीरीज बहुत अच्छी है और आपको बहुत पसंद आएगी। इस मूवी को I M D B पर 7.0 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली हुई है और यह मूवी हिंदी में अवेलेबल है। नंबर एक पर है द फिफ्थ एलिमेंट मूवी जो कि आई थी उन्नीस सौ सत्तानवे में। ये एक action adventure science fiction movie है। इस मूवी की स्टोरी शुरू होती है एक एलियन शिप के ग्रुप से, जो लोग आ रहे हैं पृथ्वी के ऊपर हमला करने के लिए और उनको रोकने के लिए एक कॉस्मिक वेपन की जरूरत होगी, और जो कॉस्मिक वेपन सीधा हमारे हीरो की कार के अंदर जाकर गिर गया है। और अब सब लोग इस हीरो के पीछे पड़े हैं, क्या हीरो मिलकर अंत तक एलियंस को रोक पाता है या नहीं, वह आपको इस मूवी के अंदर देखना है। ये काफी इंटरेस्टिंग मूवी है जो आपको डेफिनेटली बहुत ज्यादा पसंद आएगी। इस मूवी को I M D B पर 7.7 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली हुई है और ये मूवी हिंदी में अवेलेबल है। दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।